हलो एवरीवान राहूल शर्मा दिससाइट फॉम एक्विटी नाइटिनाइट नाइट नाइट इस वीडियो में बात करेंगे वीकली मार्केट आउटलोग और इंपॉर्टन स्टॉक्स के बारे में जैसे आप जानते हैं कि हम हर वीक आपको संडे के दिन पाथ स्टॉक्स औ और अगले आने वाले हफते के बारे में जानकारी देते हैं तो इसकी पूरी डिटेलिंग आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी डिटेल है क्विटी 99 का टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपको फ्री में लाइव मार्के levels तो दोस्तों nifty cash में जो है वो 10,810 का जो है वो सबसे nearest support point है अगर nifty इन levels को तोड़ती है तो नीचे के side में 10,740 से लेके 10,660 के levels तक जा सकती है अपर side में देखें तो 11,000 पैतिस का एक important hurdle zone है resistance point है अगर उसको crossover करता है और closing basis पे आप समझ लीजे nifty अगर जाती है 11,35 के उपर तो 11,080 और 11,150 के levels आपको इसी हफते में आते हुए दिखेंगे बात करते हैं bank nifty के बारे में तो bank nifty 21,775 का जो level है वो बहुत important support level है और इसको तोड़ने के अगर nifty bank nifty नीचे जाती है तो 21,550 से लेके 21,225 के levels आपको आते हुए दिखेंगे similarly upper side में देखें तो 22,175 का strong hurdle zone है resistance point है तो इस हफते में आपको अगर ये closing basis पर अगर इस level के उपर जाता है 22,175 के level के उपर तो 22,400 और 22,650 के levels आपको इसी हफते में आते हुए दिखेंगे बात करते हैं आप stocks के बारे में तो दोस्तों पिछले हफते हम लोगों जो stocks ये थे उनके बारे में बात कर लेते हैं पहले हिंदुस्तान Unilever हमने 2223.8 मतलब की 2223 रुपए पर recommend किया था तो यह 2340 का इस हफते में इसने high बनाया है करीबन 120 रुपए यहां पर मिले हैं बिल्कुल आम शूर की बहुत सारे लोगों ने अच्छा पैसा कमाया होगा न्यू लेंड लाब्स जो हम लोगों ने recommend किया था 585 पे उसने 735 का high बनाया है आम वेरी शूर की यहां पर भी बहुत अच्छा पैसा लोगों ने profit booking करी होगी स्पार्क और नफकार कॉर्प जो है वो हमारी expectation के बिल्कुल भी उसमें खड़ा नहीं उत्रा है और उसने बिल्कुल भी performance नहीं दिखाई है और उसके लाबर जो thermax हमने आपको दिया था उसमें stop loss trigger हो गया था तो हम शूर कि आप सब लोग उससे exit हो गए होगे यह अपनी position नहीं बनाए होगी बात करते हैं अब इस हफ़ते के stocks के बारे में सबसे पहले हम ले रहे हैं VIP industries इसकी जो last closing आई है वो 269 रूपीज के पास में आई है stock जो है वो चाट से बहुत दी अच्छा नजर आ रहा है और positional traders इसमें किसी भी गिरावट पे मदब 268 से लेके 262 के बीच में अपनी position बनाए 252 का हमें इसमें stop loss रखना होगा और आने वाली expectation में जो figure है वो है 287 फिर 302 फिर 310 के levels आपको अगले 10 से 15 दिनों के अंदर आते होगे देखेंगे mcx दोस्तों mcx जो है आपको last closing 1345 के पीच में मिली थी stock जो है बहुती बढ़िया highly explosive है charts और पोजिशनल जो ट्रेडर्स है वो इसको 1345 से लेके यहां से बहुती बहुती बहतरी इन chart में इसमें breakout मिल रहे है पोजिशनल ट्रेडर्स 504 रुपे से लेके 500 रुपे की गिरावट जैसी दिखे वहाँ पे आपको buying बरानी है 489 का आपको stop loss रखना होगा और expected high जो है वो 513 से लेके 525 फिर 535 के levels तक जाती हो देखेगी आपको Sanferma का stock 10-15 दिनों के अंदर बात करते हैं चौते stocks के बारे में तो देखी चौता stock हमने लिए राडियो को खैतान हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी यह चीज हमने रेडियो को खैतान वो किया था recommend किया था इसकी last closing 391 रुपीस के पास में है यह stock जो है वो एक काफी levels के बीच में खरीदना है position बनानी है 367 का जो है आपको stop loss रखना होगा और upper side में target इसके 410 से लेके 425 और 440 के level आपको अगले 1-2 हफ़ते के अंदर आते हुए दिखेंगे Excite industry हमारा पांचवा selection है 159.45 मन्दा करीबन 160 रुपे के आजपस की closing मिली है इसको positional traders जो है वो किसी भी गिरावट में ले position मना है 159 रुपी से लेके 155 के बीच में बाइंगे अरिया है और जो stop loss है वो 152 का रखना होगा अपर side में हमें stock से expectation है 167 फिर 170 और 175 के levels अगले 15-20 दिनों तक के अंदर-अंदर आपको ये stock Excite industries मिल जाएगा दोस्तों ये था complete weekly market analysis और important stocks जो equity 99 के तरफ से आपके पास आए हैं दोस्तों सभी लोग से request है कि market में बहुत उतार चड़ाव हो रही है volatility बनी हुई है तो आप लोग प्लीज cautious रहे के trading करें और हमारे instructions को बिलकुल follow करते रहे हैं जो SL अगर hit हो रहा है तो उसको आप वहाँ पे hit होने दीजिए वहाँ पे आप exit हो लीजिए दुबारा से नीचे के level पे दुबारा averaging करने की जरुवत नहीं है जो important stocks हैं जो हम fresh recommendations द thank you so much this was Rahul Sharma from equity 99